नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आलू और प्याज का wholesale business कैसे शुरू करें। दोस्तों, अगर आप भी आलू और प्याज का wholesale business करना चाहते हैं, करने की सोच रहे हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। हम आपको बताएँगे इस बिज़नेस को कैसे आप स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, ये एक बेहतरीन बिज़नेस ऑप्शन है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देने वाला बिज़नेस है, क्योंकि आलू और प्याज की ज़रूरत तो हर घर की ज़रूरत है। भले ही प्याज हमारे कुछ भाई बंधु जो हैं जो नहीं खाते होंगे, लेकिन आलू तो हर घर की ज़रूरत है। साथ ही होटल, रेस्टोरेंट, ढाबा, खाने पीने की चीज़ें बेचने वाले जो ठेले वाले हैं वो, साथ ही सब्ज़ी बेचने वाले जो रिटेलर हैं वो, सबको आलू प्याज की ज़रूरत तो पड़ती ही है। तो इसका सेल तो बहुत ही अच्छा है। अब अगर आप इसका बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं तो ये आपको बहुत ही अच्छा फ़ायदा तो ऑब्वियस सी बात है कि देगा ही। तो अगर आप इस बिज़नेस को शुरू करेंगे तो यकीन मानिए आज तक जो भी इस बिज़नेस को कर रहे हैं वो कभी घाटे में नहीं है, और ना ही जो शुरू करेगा वो कभी घाटे में रहेगा। बस शर्त है कि कुछ और टिप्स हैं जो फॉलो करेंगे, जो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। तो उन टिप्स को अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका बिज़नेस जो है हमेशा अच्छा चलेगा, कभी भी आप लॉस नहीं देखेंगे। खैर, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि अगर इस बिज़नेस को आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा। तो देखिए, सबसे पहली बात, इस बिज़नेस को अगर आप करना चाहते हैं स्टार्ट, तो आप एक गोदाम, एक दुकान आपको चाहिए होगा, अच्छी लोकेशन पे चाहिए होगा। लोकेशन ऐसा हो जो भीड़ भाड़ वाला हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का आना जाना हो, इस तरह का जगह होना चाहिए। वहाँ पे आपको गोदाम या फिर दुकान जो भी आप कह लीजिए वो आपको चाहिए होगा, जहाँ पर आप आलू प्याज का जो स्टॉक है वो आप रखेंगे, जहाँ से आप ऑपरेट करेंगे अपने बिज़नेस को। तो ये जगह ऐसी होनी चाहिए, साथ ही भीड़ भाड़ वाले लोगों का आना जाना तो होना ही चाहिए, ऐसी जगह होना ही चाहिए। साथ ही ऐसी जगह होनी चाहिए जो किसी गली वगैरह में ना हो, बल्कि रोड के, मेन रोड के बगल में होना चाहिए, जहाँ पे इजीली आप जब माल मंगवाते हैं तो उसके लिए जो गाड़ी आएगी वो इजीली आ सके। जो आपसे माल खरीद कर लेके जाएंगे तो जब वो गाड़ी में लेकर जाएंगे तो वो भी गाड़ी इजीली आ सके और माल इजीली लेकर जा सके। तो इस तरह की सुविधा हो, ऐसी जगह हो, आपको ऐसा जगह, ऐसा लोकेशन देखकर आपको गोदाम या दुकान आप जो भी कह लीजिए वो स्टार्ट करनी है। दूसरी चीज़ जो ज़रूरत है वो है हेल्पर रखनी होगी आपको, क्योंकि आप अकेले तो सारा बिज़नेस सारा कुछ ऑपरेट नहीं कर सकते, हैंडल नहीं कर सकते। स्पेशली जब गाड़ी से माल उतार कर गोदाम में रखना हो या फिर गोदाम से माल तौल कर अपने कस्टमर की गाड़ी में रखना हो, तो ये सब तो एक हेल्पर ही करेगा, आपसे तो होगा नहीं, आप करेंगे भी नहीं। तो इसलिए आपको कुछ हेल्पर चाहिए होंगे। साथ ही कुछ महिलाएं आपको चाहिए होंगी जो आलू और प्याज को साफ़ करे, सड़ी गली आलू प्याज को अलग करे और अच्छे अच्छे आलू प्याज को अच्छे से साफ़ करके वो पैक करे, देखे, रखे इस तरह से। साथ ही आपको चाहिए होगा तोलने वाली मशीन, एक या फिर दो बड़ी सी इलेक्ट्रॉनिक वेइंग मशीन आपको चाहिए होगी।
साथ ही आपको चाहिए होगा जूट के बोरे, क्योंकि आलू और प्याज खरीदने के लिए, बेचने के लिए बोरे की ज़रूरत तो आपको होगी ही ना। तो अब बात आती है कि चलिए ठीक है, ये सब तो हो गया अरेंज, अब सस्ते में माल कहाँ से खरीदेंगे? तो सस्ते में आलू और प्याज अगर आप खरीदना चाहते हैं अपने wholesale business के लिए तो एक सिंपल सा तरीका है कि आपके आसपास के एरिया में जो भी ग्रामीण क्षेत्र है, जहाँ भी किसान जो है वो आलू और प्याज की खेती करते हैं, अगर आप ऐसी जगह से हैं जहाँ के आसपास के एरिया में आलू प्याज की खेती बड़ी मात्रा में होती है, तो वहाँ पे आप उन किसानों से कॉन्ट्रैक्ट कीजिए। कॉन्टैक्ट करके एक कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए उनसे कि आप हमें ही माल दीजिएगा, हम आपसे माल खरीदेंगे, रेगुलर बेसिस पे खरीदेंगे, तो उनसे आपको सस्ता रेट पे जो है माल मिल जाता है। साथ ही आप देश के तमाम एरिया के जो किसान हैं, जहाँ जहाँ आलू प्याज की खेती ज़्यादा मात्रा में की जाती है, उन सभी से आप कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट करके एक कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए और फिर वहाँ से आप माल खरीदिए, तो ये आपको सस्ता पड़ता है। अब बात आती है कि इन सबको करने में कितना इन्वेस्टमेंट आपको लगेगा। तो कम से कम अगर छोटे लेवल पे स्टार्ट करते हैं तो साठ हज़ार से एक लाख तक की ज़रूरत आपको पड़ती है। ज़्यादा से ज़्यादा आप जितना भी इन्वेस्ट करना चाहें वो आपके ऊपर है। और एक बात बता दूँ कि वैसे तो आप दस हज़ार लगा कर भी इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं, पर उस केस में आपको घर में ही गोदाम बनाना होगा, अलग से आप कोई गोदाम नहीं ले सकते, दुकान नहीं ले सकते रेंट पे। साथ ही आपको स्टाफ वगैरह की जो ज़रूरत पड़ती है वो भी आप नहीं रख पाएंगे, क्योंकि उनको आपको पे करना होगा, तो आप वो भी नहीं कर सकते। घर के मेंबर्स के हेल्प के सहारे आपको बिज़नेस को ऑपरेट करना होगा। अब बात करते हैं कि प्रॉफिट कितना होगा इस बिज़नेस में। तो देखिए, इजीली आप पचास हज़ार तक शुरुआत में ही कमा सकते हैं और फिर जितना ज़्यादा आपका बिज़नेस बढ़ेगा, स्पीड पकड़ेगा, मार्केट में जमेगा, आपका जितना ज़्यादा सेल होगा वो इनकम तो उतना आपका बढ़ता ही चला जाएगा। लाइसेंस की अगर बात करें तो देखिए, shop licence, MSME certificate, FSSAI licence, GST, इन सब की आपको ज़रूरत पड़ेगी। अब बात कुछ खास टिप्स की जो इस बिज़नेस को आप अगर टिके रहना चाहते हैं, इस बिज़नेस में लंबा चलना चाहते हैं, तो वो टिप्स आपको फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। पहला टिप्स, कस्टमर को कैश के साथ साथ ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने की सुविधा प्रदान कीजिए। दूसरा, दूसरों से थोड़ा कम रेट पे माल बेचिए और ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को अपनी तरफ अट्रैक्ट कीजिए। तीसरा पॉइंट, कस्टमर को अच्छी क्वालिटी के आलू प्याज बेचिए ताकि कस्टमर जो है वो बार-बार आपके पास आए। अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हैं और आप बिज़नेस को अच्छा तरीके से चलाते हैं तो आप देखेंगे कि इस बिज़नेस में आप बहुत ही अच्छा इनकम भी करेंगे, आपका अच्छा इमेज भी बनेगा और आप मार्केट में लंबे समय तक टिके रहेंगे।